हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे Phrase Replacement के कुछ क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। पर्टिकुलरली बैंक clerk एग्जाम के लिए क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस बैंक clerk प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। ये है डायरेक्शन पार्ट, और डायरेक्शन पार्ट को आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि डायरेक्शन पार्ट के थ्रू ही आपको पता लगता है कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को करना है और क्या इसमें एक्सपेक्टेड है आपसे। ठीक है, तो डायरेक्शन पार्ट को आप जरूर पढ़ें। चलिए अब हम देखते हैं रियल क्वेश्चंस को। ये हैं रियल क्वेश्चंस और सेंटेंस इंप्रूवमेंट या Phrase Replacement के ये क्वेश्चन है। देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है, Phrase Replacement और सेंटेंस इंप्रूवमेंट। Phrase Replacement में आपको ये बताना होता है कि यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है और एक पर्टिकुलर पार्ट इसमें बोल्ड है, इस पार्ट को, अ, किस दूसरे पार्ट से रिप्लेस किया जा सकता है, ये आपको बताना होता है Phrase Replacement में। और सेंटेंस इंप्रूवमेंट में ये जो पार्ट होता है ये ग्रामेटिकली रॉन्ग या कॉन्टेक्चुअली रॉन्ग हो सकता है, तो इसको आपको इम्प्रूव करना होता है। तो इस सेंटेंस को हम कैसे करेंगे, इसको हम पढ़ते हैं। The sweet, the Swedes are not alone in finding their language under pressure from the ubiquitous spread of English. देखिए स्वीट्स का यहाँ पर मतलब है स्वीडन के जो लोग हैं, और स्वीडन के लोग हैं उस, उनके बारे में ये क्वेश्चन है। The Swedes are not alone in finding their language under pressure, मतलब स्वीडन के लोग अकेले नहीं हैं जो अपनी लैंग्वेज को अंडर प्रेशर इस समय, आ, आ, पा रहे हैं। दूसरी, दूसरी लैंग्वेजेस भी हैं जो अंडर प्रेशर हैं, यानी खतरे में हैं। अंडर प्रेशर मतलब जो खतरे में है और वो ख़त्म हो सकती हैं। इसका रीज़न है spread of English. Spread of English की वजह से स्वीडिश, अ, लोगों को ये लगता है कि उनकी लैंग्वेज जो है वो, वो कम उसका प्रचार हो रहा है या कम लोग बोलते हैं उसको, और वो अंडर प्रेशर हैं। अब यहाँ पर spread of English, spread of English में स्प्रेड क्या है? स्प्रेड नाउन है, क्योंकि स्प्रेड का मतलब है यहाँ पर फैलाव, उसका, उसका जो एक्सपेंशन हो रहा है उसकी इसमें बात हो रही है। तो वो स्प्रेड जो है वो कैसा है, वो यूबिक्विटस है, यानी यूबिक्विटस यो है यहाँ पर एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। अब यूबिक्विटस को आप किन किन वर्ड्स के साथ रिप्लेस कर सकते हैं? देखिए यूबिक्विटस का मतलब होता है सब जगह या सर्वत्र, जो सब जगह है, जो व्यापक है, उसको हम बोलते हैं यूबिक्विटस। ठीक है, तो यूबिक्विटस के जो इक्विवेलेंट हैं, एक तो हो सकता है ओमनीप्रेजेंट और एक हो सकता है ऑल परवेसिव। तो ये दो ऑप्शन इसके इक्विवेलेंट हो सकते हैं, ओमनीप्रेजेंट एंड ऑल परवेसिव। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपका आंसर होगा फर्स्ट एंड सेकंड, यानी फोर्थ आपका आंसर होगा। परकोलेट नहीं हो सकता इसमें, क्योंकि परकोलेट का मतलब होता है फिल्टर करना, इनफिल्ट्रेट भी इसका मतलब होता है। तो इस तरीके से इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा फोर। यूबिक्विटस के लिए एक वर्ड और है रैम्पेंट। रैम्पेंट का मतलब भी होता है सर्वत्र या सब, सब जगह, एवरीवेयर।
तो यदि यहाँ पर परकोलेट की जगह रैम्पेंट होता तो फिर ये तीनों ऑप्शन इसके आंसर बन जाते, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। अभी इसका आंसर होगा फर्स्ट एंड सेकंड, और फर्स्ट एंड सेकंड किसमें दिया है, फोर्थ में। तो इस तरीके से इसका आंसर होगा आपका फोर्थ। तो ये इसका मतलब है। अब हम देखते हैं second question, to foster a culture of innovation faculty must be open to exploring the unknown unknown making the environment conducive for interaction. इस, इस सेंटेंस का क्या मतलब है? चलिए इस सेंटेंस का मतलब अभी हम देखते हैं, पहले फोस्टर का मतलब देखते हैं। फोस्टर का मतलब होता है किसी चीज़ को प्रमोट करना या इनकरेज करना, उसको बढ़ावा देना। तो टीचिंग में इसमें कल्चर ऑफ इनोवेशन को बढ़ावा देने की बात हो रही है, ठीक है। तो फोस्टर के इक्विवेलेंट क्या है? एक तो इनकरेज हो सकता है और एक प्रमोट हो सकता है। इंडेवर नहीं हो सकता क्योंकि फोस्टर क्या है, एक वर्ब है, इनकरेज भी एक वर्ब है और प्रमोट भी एक वर्ब है। तो फर्स्ट एंड थर्ड यहाँ पर आपके आंसर्स, आपके आंसर होंगे। फर्स्ट एंड थर्ड किसमें दिया है? सेकंड में। इंडेवर क्या है? इंडेवर का मतलब होता है प्रयास, तो ये एक नाउन है, ठीक है। तो इसलिए फर्स्ट एंड थर्ड यहाँ पर आपके सही आंसर होंगे। अब आ, मतलब सेकंड यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब हम देखते हैं इसका meaning. To foster a culture of innovation faculty must be open to exploring the unknown making the environment conducive for interaction. Interaction का मतलब होता है आपस में इंटरेक्ट करना, आपस में कम्युनिकेट करना। कंड्यूसिव का मतलब होता है सूटेबल, एनवायरनमेंट का मतलब होता है एटमॉस्फेयर। अब इसमें आ, इसमें एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि यहाँ पर ओपन टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्यों नहीं आएगी? इसलिए नहीं आएगी क्योंकि ये जो है ओपन टू, ये एक प्रपोजिशनल फ्रेज है। जैसे लुक फॉरवर्ड टू होता है या विद ए व्यू टू होता है या इन स्पाइट ऑफ होता है। तो प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। कुछ स्टूडेंट सोच सकते हैं कि टू के बाद तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इन्फिनेटिव आती है, यहाँ पर तो आईएनजी फॉर्म है। आईएनजी फॉर्म एक्चुअली एक, एक जेरेंड फॉर्म होती है, ये जेरेंड है। और प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद हम जेरेंड फॉर्म इसलिए लगाते हैं क्योंकि प्रपोजिशनल, प्रपोजिशन के बाद हम नाउन लगाते हैं और जेरेंड फॉर्म एक्चुअली नाउन ही होती है, उसको हम वर्बल नाउन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यदि आप, यदि आप एक तरीके से और समझ सकते हैं इसको कि ओपन टू के बाद, प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद यदि आप व्हाट बोलें, व्हाट क्या, ठीक है, तो उसका सही आंसर आना चाहिए। अब जैसे इसमें लिखा है open to what, open to exploring, ठीक है। जैसे I am looking forward to meeting my parents, मैं अपने पेरेंट्स से मिलने के लिए काफ़ी एक्साइटेड हूँ। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ looking forward to what, looking forward to meeting my parents. तो प्रीपोजिशनल फ्रेजेस के बाद यदि आप व्हाट लगाते हैं तो व्हाट का आंसर सही जब आता है तो इसका मतलब यह है कि ये प्रीपोजिशनल फ्रेज है और यहाँ पर आईएनजी फॉर्म की जरूरत है।
अब जैसे आप बोलें कि I want to go, तो वन टू के बाद आप व्हाट थोड़ी लगा पाएंगे, वांट टू what, ठीक है। तो जब किसी चीज की बात होती है, जैसे ये प्रपोजिशनल फ्रेज है, तो इसके बाद हम आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ये जेरेंड फॉर्म है एक्चुअली ये, जिसको हम बोलते हैं वर्बल नाउन। तो यहां पर इसका आंसर होगा आपका सेकंड, यानी फर्स्ट और थर्ड, यानी इनकरेज हो सकता है, प्रमोट हो सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। He keeps trying to get his silly matter published but I think he is flogging a dead horse. इस तरह के क्वेश्चंस ssc एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं कि यहाँ पर एक इडियम दिया है और इस इडियम का इक्विवेलेंट क्या है वो आपको बताना है। अब देखिए पहले इस सेंटेंस का हम मतलब समझ लेते हैं। He keeps trying to get his silly matter published, मतलब वो अपने सिली मैटर को, उसका जो मैटर है, उसका जो कंटेंट है जिसको वो पब्लिश कराना चाहता है वो सिली है, वो बेकार है, और उसको वो पब्लिश कराने के लिए ट्राई करता रहता है। तो इसका सिंपल सा मतलब क्या है कि सिली मैटर जो है वो क्या कोई उसको पब्लिश करेगा या करना चाहेगा, नहीं करना चाहेगा। इसका मतलब वो अपना जो एफर्ट है उसको वेस्ट कर रहा है। तो फ्लॉगिंग अ डेड हॉर्स, इसका मतलब होता है अपनी एनर्जी को वेस्ट करना, अपना टाइम खराब करना। और इसका जो इक्विवेलेंट है वो ये है, just fiddling around here. Fiddling around का मतलब भी टाइम वेस्ट करना होता है, ठीक है। Just holding it in leash, मतलब रोप से, जैसे, जैसे डॉग, डॉग को हम पकड़ते हैं, उसकी जो चेन होती है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये तो एकदम गलत है। और हॉगिंग ओवर it, ये भी गलत है। एक्चुअली हॉग हम बोलते हैं एक बड़े पिग को, पिग होता है, या हॉग का एक मतलब और होता है कि जरूरत से ज़्यादा, जितना आपका शेयर है उस शेयर से ज़्यादा लेना, उसको भी हम बोलते हैं हॉग। तो ये दोनों आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हैं। सेकंड यहाँ पर इसका सही आंसर होगा। He keeps trying to get his silly matter published, but I think he is flogging a dead horse. तो केवल सेकंड इसमें आपका सही आंसर है, और सेकंड दिया है फोर्थ में, तो इसलिए फोर्थ यहां पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अब यहां पर एक स्ट्रक्चर और बता देता हूं मैं आपको, get his silly matter published. ये गेट वाला जो स्ट्रक्चर होता है जिसमें गेट आता है, उसके बाद, आ, उसके बाद कोई भी सब्जेक्ट आता है, कोई भी नाउन आती है, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है। तो इसमें इसका मतलब क्या है कि हम किसी पर्टिकुलर काम को किसी दूसरे से करवाते हैं। जैसे I, I, I got my clothes cleaned, मैंने अपने कपड़े धुलवाए, ठीक है। तो उसी से मिलता जुलता ये स्ट्रक्चर है, get his silly matters published. वो अपने सिली मैटर को पब्लिश करवाने के लिए ट्राई करता रहता है। कीप के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, कीप ऑन के बाद भी हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। कीप, कीप या कीप ऑन का मतलब होता है कंटिन्यू, कैरी ऑन, ठीक है। तो यहां पर आपका सेकंड जो है ये सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, his apparent heresy is not that of the smooth talking cleric but the statistician specializing in the field of criminology. Heresy का मतलब होता है आपका कोई भी फिलोसफी, आपकी कोई भी ओपिनियन जो, जो पॉपुलर बिलीफ के अगेंस्ट है, जो ऑर्थोडॉक्स नहीं है, अनऑर्थोडॉक्स है। तो his apparent heresy is not that of smooth talking cleric. Cleric होता है मौलवी, क्रिश्चियंस में ये वर्ड यूज होता है। मतलब उनकी जो फिलॉसफी है वो एक, एक ऐसे मौलवी की नहीं है जो चिकनी चुपड़ी बातें करता है, एक ऐसे स्पेशलिस्ट की है जो कि, जो कि क्रिमिनोलॉजी का मास्टर है। इस, इस सेंटेंस का ये मतलब निकल रहा है। तो हेयरसी का इक्विवेलेंट क्या होगा? हेयरसी एक्चुअली एक ओपिनियन या बिलीफ होता है। हेयर से भी एक वर्ड होता है लेकिन इसका मतलब होता है र्यूमर यानी अफवाह, ठीक है। पायसनेस मतलब पवित्रता होती है, रेम्बलिंग मतलब एक लंबी चौड़ी स्पीच है जिसमें काफ़ी सारे वर्ड्स हैं। तो हियर सी का यहाँ पर इस सेंटेंस में कोई भी इक्विवेलेंट नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा नन ऑफ these. तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस आते हैं। चलिए अब, अब हम आगे देखते हैं। Many of us conform to the outmoded customs laid down by our forebears. देखिए कंफर्म में दो वर्ड होते हैं, एक होता है C O N F I R M confirm, जिसका मतलब होता है निश्चित करना, सुनिश्चित करना, कंफर्म करना, ठीक है, टेस्टिफाई करना। और एक होता है ये एफ ओ आर एम वाला कंफर्म टू, इसका मतलब होता है किसी चीज को ओबे करना, किसी पर्टिकुलर चीज को ओबे करना। लेट डाउन का मतलब उसको स्ट्रक्चर करना, उसको लिखना या उसको डिजाइन करना। फोर बेयर का मतलब होता है एंसेस्टर्स, हमारे जो पूर्वज हैं। तो इस सेंटेंस का मतलब ये है कि हम में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कंफर्म करते हैं आउटमोडेड कस्टम्स को, जो, जो पुराने विचार हैं, पुरानी ट्रेडिशंस हैं, उनको वो कंफर्म करते हैं, उनको, उनको ओबे करते हैं, उनको मानते हैं, उनको अप्लाई करते हैं। तो आउटमोडेड कस्टम्स, इसका मतलब हुआ कि एंशिएंट कस्टम्स या आउटडेटेड कस्टम्स, ठीक है। तो इसके लिए एक तो आउटडेटेड कस्टम्स हो जाएगा, आउटडेटेड प्रैक्टिस, और एक हो जाएगा ऑब्सोलिसेंट। ऑप्सो, ऑब्सोलिसेंट का मतलब भी वही होता है, ऑब्सोलिसेंट, ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड इसमें सही आंसर आपका आएगा, first and third, first and third. In vogue का मतलब होता है फैशन में, तो ये तो इसका अपोजिट हुआ, तो इन वोग तो यहाँ पर नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम देखते हैं, the amateur pianist made one और two false start before finally playing the piece a bit right at the culmination. Culmination का मतलब होता है चरम बिंदु, फाइनल पॉइंट जो होता है उसको हम बोलते हैं कल्मिनेशन, ठीक है। तो अमेच्योर पियानिस्ट, पियानिस्ट यहाँ पर एक नाउन है और वो पियानिस्ट कैसा है, अमेच्योर है। अमेच्योर का क्या मतलब है? अमेच्योर मतलब नौसिखिया है, वो न्यू बी है, ठीक है। शौक के लिए वो पियानो, अ, को बजाता है, उसमें कोई, उसका कोई खास हॉबी नहीं है या उसमें कोई उसकी, उसकी एक्सपर्टीज नहीं है।
यहाँ पर फॉल्स स्टार्ट से आपको पता पड़ रहा है कि फॉल्स स्टार्ट कौन करेगा, प्रोफेशनल तो करेगा नहीं, फॉल्स स्टार्ट जो नौसिखिया होगा वो करेगा। तो अमेच्योर का मतलब है नौसिखिया, और नौसिखिया के लिए जो वर्ड है वो है डेबलर। प्रोफेशनल तो इसका उल्टा हुआ। पार्टीजन कौन होता है? पार्टीजन सपोर्टर होता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर केवल सेकंड है, और केवल सेकंड दिया है सेकंड में, तो सेकंड आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। After 14 years living and working in this country she think it is time to call it a day. मतलब 14 साल तक एक दूसरी आ, किसी पर्टिकुलर कंट्री में काम करने के बाद उसको लगता है कि अब इसको समाप्त करने का समय आ गया है। To call it a day मतलब किसी एक्टिविटी को या अपने दिन के काम को समाप्त करना, खत्म करना, ठीक है। टू कंसीड डिफीट का मतलब होता है हार मान लेना, तो ये यहाँ पर बिल्कुल नहीं होगा। टू रिकैपिचुलेट का मतलब होता है सम अप करना, तो ये भी होगा। टू गिव अप होप्स, उम्मीद छोड़ देना, ये भी नहीं होगा। रिकैपिचुलेट का मतलब होता है समराइज करना किसी चीज को, जबकि कैपिचुलेट का मतलब होता है सरेंडर करना। तो यहां पर आपका आंसर होगा नन ऑफ these, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। Despite all the goodies that participants get, I am not going for the competition. Despite का मतलब होता है इसके बावजूद, गुडीज का मतलब होता है जो अच्छी चीजें आपको मिलने वाली हैं। That participants get मतलब उन अच्छी चीजों के बावजूद जो सभी पार्टिसिपेंट्स को मिलेंगी, इसके बावजूद I am not going for the competition, मतलब मैं इस कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले रहा हूँ। तो इसमें एक तो हो जाएगा कंपीटिंग इन, कंपीटिंग इन सही है, एक हो जाएगा taking part in. Gunning for का कई मतलब है। गनिंग फॉर का मतलब अपने अपने आ, किसी किसी एम को अचीव करने के लिए हार्ड वर्क करना, गनिंग फॉर उसको बोलते हैं, ठीक है। तो गनिंग फॉर यहाँ पर गलत होगा, यहाँ पर सेकंड एकदम अप्रोप्रिएट है, थर्ड एकदम अप्रोप्रिएट है, सेकंड और थर्ड यानी थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। We were kept on tenter hooks for hours while the जजेज chose the winner. हम हम हमें घंटों तक टेंटर हुक्स पर रखा गया जिस समय जजेस डिसाइड कर रहे थे कि विनर कौन होगा। कैप्ट ऑन टेंटर हुक का मतलब होता है कि जैसे आपका रिजल्ट आता है, ठीक है, जब कोई प्राइज का अनाउंसमेंट होता है तो उसमें आप काफ़ी नर्वस रहते हैं और बहुत बेसब्री से इम्पेशेंटली आप अपने रिजल्ट का इंतजार करते हैं। तो कैप्ट ऑन टेंटर हुक्स का मतलब होता है सस्पेंस में रहना या नर्वसली किसी चीज़ का वेट करना। तो वेटिंग नर्वसली एक हो जाएगा इसका, एक हो जाएगा in suspense. Kept in dark का मतलब होता है अनअवेयर होना, अंधेरे में रखना किसी व्यक्ति को। फर्स्ट एंड सेकंड यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, आपका आंसर होगा यहाँ पर फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Beneath pulled a long face when he was taken to task. Taken to task का मतलब होता है किसी व्यक्ति को डांटना, take to task. Pull a long face, किसी का मुंह उतर जाना, डिसअपॉइंट हो जाना, ठीक है।
और केयरलेसनेस होता है लापरवाही। तो यहाँ पर डिसअपॉइंट के सेंस में केवल सेकंड ही ऑप्शन है। यहाँ पर लिखा है शोड एरोगेंस, घमंड दिखाना, ये तो गलत होगा। मॉक्ड हिम, हंसी उड़ाना, ये गलत होगा। केवल सेकंड यहाँ पर सही है और सेकंड दिया है थर्ड में, तो थर्ड इसका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बैंक clerk के रियल रियल क्वेश्चंस हैं और इस तरह के क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं रियल एग्जाम्स में। प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम्स में ये पूछे जा सकते हैं। तो ये सिंपल लेवल के क्वेश्चंस थे, इनसे आपको काफ़ी आइडिया लगा होगा और ये थोड़े से टफर लेवल के भी आ सकते हैं जिसमें से दो या तीन वर्ड्स होते हैं उनको आपको रिप्लेस करना होता है, लेकिन इसके थ्रू भी आपको काफ़ी काफ़ी हेल्प मिलेगी अपने बैंकिंग एग्जाम्स में। तो आप कोई भी फीडबैक देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप दे सकते हैं या इन ईमेल आईडी के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.